हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। यहीं सभी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। लिंजी जिसने अपनी हार को एक्सेप्ट कर लिया था और उनके साथ काम करवाने को लग जाता है। जब वहाँ जो वर्कर्स वगैरह आंटीज होती हैं वो लिंजी की तारीफ करती हैं कि ये लड़का कितनी अच्छे से काम कर रहा है, ये तो सुशाओ से बर्दाश्त नहीं होता। वो भी पीछे से आकर लिंजी को गिराते हुए कहने लगती है कि वो मैं तुम्हारे साथ गलती से लग गई। लिंजी भी उसे कुछ भी नहीं कहता बल्कि कहने लगता है कि कोई बात नहीं। और यही दूसरी तरफ फैंग दिखाया जाता है जो जिनके साथ कुछ ज्यादा ही फ्री हो रहा था क्योंकि वो जिन को लाइक जो करता था, पर जिन इस बात को नहीं समझ पा रही थी। अब लिंजी जब अपना काम वगैरह करने के बाद वांग के पास आता तो वांग ने उसी चारसियों को उठाया होता है। लिंजी को भी वो काफी क्यूट लग रहा था इसलिए वो भी उसे गोद में उठा लेता है। इसी चारसियों को लेकर लिंजी और वांग के आपस में बातें होने लगती हैं। वांग उसे बताता है कि ये अपनी फैमिली के साथ गया था पर ये अपनी फैमिली के रूल्स के हिसाब से नहीं चला। और इतने में वहाँ पर सुशाओ आ जाती जो आकर पहले तो लिंजी को डांटती है कि तुम यहाँ पर बैठकर क्या करो, तुम्हें काम करना है ना। तो वह कहने लगता है कि एक इंसान को रेस्ट करने के लिए भी टाइम चाहिए होता है। पर सुशाओ तो चारसियों के बारे में बात करने लगता है, कहने लगते हैं कि रात में इसको रोस्ट किया जाएगा। ये सुनते साथ ही लिंजी कहने लगता है कि रोस्ट किया जाएगा, तुम लोग कैसे हो? तो वह कहने लगती है कि इसको खाया ही जाता है, कितना मजे का होता है ना। पर लिंजी को तो ये बात बर्दाश्त नहीं थी, वो भी सोच लेता है कि मैं तो इसको फ्री करके छोड़ूंगा। अब बाकी सब लोग भी जब फ्री होकर आते हैं तो देखते हैं कि चारसियों तो अपने पिंजरे में है ही नहीं। अब सुशाओ को तो इस बात का शक होता है कि लिंजी ने तो उसको अकेले बनाकर ही खा लिया होगा। बट इधर लिंजी दिखाया जाता है जो उसको बास्केट में डालकर लेकर जा रहा होता है आजाद करने के लिए। तभी उसको रास्ते में अपनी कुछ पुरानी बातें याद आ रही होती है जब वो अपने एक्टिंग के करियर को लेकर चल रहा होता है। तभी उसके एक डायरेक्टर के साथ मीटिंग होती है तो वो भी वहाँ पर आता है, साथ ही साथ यूही भी उसके साथ होती है। अब यूही और दोनों अंदर जाते हैं, उसे देखते साथ ही डायरेक्टर वगैरह उसे देखकर खुश होते हैं, पर वो लोग तो ड्रिंक वगैरह कर रहे थे और उनकी कंडीशन भी इतनी ज्यादा ठीक नहीं थी, इसलिए वो यूही के साथ अच्छा बिहेव नहीं कर रहे होते। ये देखकर लिंजी को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता क्योंकि वो एक लड़की थी और लड़के उसको हैरास कर रहे थे। बट फिर भी लिंजी को कहा जाता है कि तुम सॉन्ग सिंग करो। अब लिंजी सॉन्ग सिंग करने के लिए खड़ा तो हो जाता है, पर जैसे ही वो यूही की तरफ देख रहा होता है जो बिल्कुल बेचारी उन आदमियों के दरमियान में थी जो उसको उसके डिफरेंट डिफरेंट बॉडी पार्ट्स पर हाथ लगा रहे थे। ये देखकर लिंजी से तो बर्दाश्त नहीं होता, वो भी बोल पड़ता है कि लड़की के ऊपर से हाथ हटाओ, पर कहाँ कोई उसके सुनने वाला था। उसका एजेंट वो भी उसे चुप करवा देता और कहने लगता है कि तुम यहाँ से बाहर जाओ। और वो लोग यूही से इतनी ज्यादा ड्रिंक करवा रहे होते, यूही भी उनके कहने पर ड्रिंक किए जा रही होती क्योंकि उसके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था। लिंजी वहाँ से थोड़ी ना जाने वाला था, वो भी ड्रिंक पकड़ के उनके ऊपर करने लगता है। इसी के बाद इनकी फाइट स्टार्ट हो जाती है और यही रीजन की वजह से लिंजी से कहा जा रहा था कि वो डायरेक्टर से सॉरी करे जबकि उसकी कोई गलती भी नहीं थी। यहीं पर इसका पास खत्म होता है और लिंजी चारसियों को फ्री कर देता है। फ्री करने के बाद जब रात में वापस आ रहा होता है तो आगे से सुशा उसका वेट करी थी जो कहने लगती है कि मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, तुम कहाँ पर थे और चारसियों कहाँ पर है जो हमें फैंग फैमिली की तरफ से फ्री में मिला है गिफ्ट। लिंजी तो उसे बताता है कि उसे तो मैंने फ्री कर दिया। वो कहने लगती है कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो।
उसे तो हमने बनाकर खाना था। और इसी वजह से सुशाओ से कहने लगते हैं कि तुम कभी भी अच्छे इंसान नहीं बन सकते, इसीलिए तुम अच्छे एक्टर नहीं बने और तुम्हें निकाल दिया गया। लिंसी कहने लगता है कि तुम्हें किसने कहा कि मुझे निकाला गया है? तो वह कहने लगती है कि तुम्हें जब सॉरी करने को कहा तो तुमने सॉरी भी नहीं किया क्योंकि तुमने डायरेक्टर को मारा है। अब इसी बात के बाद लिंसी उसको रियल रीजन के बारे में बता देता है कि मैंने ऐसा क्यों किया था, क्योंकि वो एक लड़की को हैरेस कर रहा था। अब ये सुनते साथ सुशाओ तो वहीं पर चुप हो जाती। तो वो बताने लगता है कि अगर तुम्हारे सामने किसी लड़की को हैरेस किया जा रहा हो तो तुम क्या चुप करके खड़ी रहोगे, उन्हें कुछ भी नहीं बोलोगी? सुशाओ तो कहने लगती है कि तुमने उन्हें मारा क्यों नहीं ठीक से, मैं होती तो दो तीन थप्पड़ लगाती ताकि उसकी अकल ठिकाने पर आ जाते और कभी भी किसी लड़की को हैरेस ना करता, और इसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है। ये सुनने के बाद लिंसी तो खुश हो जाता, कहने लगता है कि मेरी क्या सच में कोई गलती नहीं? तो वह कहने लगती है कि हाँ कोई नहीं है। तो कहता है कि मेरा एजेंट भी यही समझता है कि मेरी गलती है, पर मुझे नहीं लगता कि मेरी कोई गलती है जो मैं सॉरी करूं। सुशाओ कहने लगती है कि हाँ तुम ठीक समझते हो, बल्कि अभी उस वो को कॉल करो और कहो कि तुम्हारी कोई गलती नहीं है तो तुम सॉरी क्यों करोगे। लिंसी कहने लगता है कि क्या सच में मैं अभी कॉल करूं? तो वो कहती है कि हाँ कॉल करो। अब लिंसी ये कहकर अपना मोबाइल तो निकाल लेता है पर उसकी कॉल करने की हिम्मत नहीं हो रही होती। अब सुशाओ भी उसका मोबाइल पकड़कर सीढ़ी से कहकर कॉल मिलवा देती है। अब जब लिंसी वो उसे बात करने लगता है तो वो उसे पूछा होता है कि क्या तुमने डिसाइड कर लिया? लिंसी कहता है कि हाँ मैंने इसके बारे में काफी सोचा और मुझे अभी भी यही लगता है कि मेरी कोई भी गलती नहीं है तो मैं इसलिए माफी नहीं मांगूंगा। तो वो कहता है कि अच्छा ऐसी बात है तो चलो ठीक है, ये कहकर वो कॉल कट कर देता है। अब जैसे कॉल कट होने के बाद लिंसी सुशाओ की तरफ देखता है तो सुशाओ तो उसके लिए खुश हो रही होती है कि तुमने कितना अच्छा काम किया। लिंसी भी सुशाओ की खुशी देखकर खुश हो रहा होता है। इतने में सुशाओ को कॉल आती है जिससे उसे पता लगता है कि चारसियो फिर से मिल गया है। वो तो ये सुनते साथ ही वहाँ से जाने लगते हैं, जबकि लिंसी को तो इस बात पर इतना गुस्सा आता है और वो वहाँ से चला जाता है। अब जब रात में सुशाओ सोई होती है तो वो सोए हुए चलकर लिंसी के रूम में पहुंच जाती है। लिंसी उसे देखकर डर जाता है, कहने लगता है कि तुम यहाँ पर कैसे, क्या ये सोए हुए चलती तो नहीं है? तो उसको अपने पास से उठाने की काफी ट्राई करता है पर वो तो उसके पास से नहीं उठ रही होती। अब उसे ऐसे सोए हुए देखकर लिंसी को भी उसका बचपन याद आता है कि वो दोनों सेम इसी तरह पहले भी साथ में सोए हुए हैं। और इस सब के बाद वो फिर से सुशाओ को उठाने की काफी ट्राई कर रहा होता है पर सुशाओ तो उठने का नाम नहीं लेती। अब सुबह होती है तो सुशाओ अपने बिल्कुल सामने लिंसी को देखकर वैसे ही चीख मारती है, पर लिंसी कहने लगता है कि मैं तो यहाँ पर सिर्फ अपनी कैसेट को लेने के लिए आया था। तो वह कहने लगती है कि मैं तुम्हारे रूम में क्या कर रही हूँ, तुमने मेरे साथ क्या किया? तो वह कहने लगता है कि तुम खुद मेरे रूम में आई थी और तुम मेरे बाजू पर सोई रही। और ये बात वो उसके काफी ज्यादा क्लोज आकर कर रहा होता है कि पता नहीं तुम मुझसे क्या चाहती हो। ये सुनते ही सुशाओ अपना सर उसके सर में मारती है और फिर भागकर उसके कमरे से बाहर निकल कर उसको रूम में बंद कर देती है और कहने लगती है कि तुम यहीं पर मरोगे, यहीं पर रहोगे, मैं तुम्हें रूम से बाहर नहीं आने दूंगी। उसके अंकल ये सब देखकर कहने लगते हैं कि तुम ये क्या कर रही हो, वो तुम्हारी वजह से पूरी रात बाहर सोफे पर सोता रहा। लिंसी भी अंदर से सारी बातें सुन रहा होता है पर सुशाओ कहने लगती है कि फिर भी ये अपने रूम में ही रहेगा, यहीं पर सोएगा, यहीं पर मरेगा। पर ऐसा कुछ भी नहीं होता। तीनों साथ में खाने के टेबल पे बैठे होते हैं जहाँ पर लिंसी कुछ भी लेने लगता है तो सुशाओ से नहीं लेने देती बल्कि वो पीस खुद ले लेती है। और फिर जब लिंसी एक पीस खा लेता है तो वो उसे कहने लगती है कि ये वही चारसियो है। अब ये सुनते ही लिंसी का तो दिल खराब हो जाता है पर इतने में अंकल बता देते हैं कि ये वो नहीं है बल्कि मैं सुबह में अभी ये सब लेकर आया हूँ। अब सुशाओ तो उसके फेस को देखते हुए इतना हंस रही होती है और फिर से उसे तंग करने लगती है कि तुम्हारा दिल कर रहा होगा ना कि मैं इसको मार दूं। हाँ मैं तो डर गई। अभी ये सब कह ही रही होती है तो लिंजी के डैड की अंकल को कॉल आ जाती है। लिंजी अपने डैड का नेम सुनते ही थोड़ा परेशान सा हो जाता है। ये बात सुशाओ भी नोट करती है। जैसे ही उसके अंकल उसके डैड की कॉल अटेंड करते हैं तो लिंजी उनसे मोबाइल पकड़ लेते हैं और कहने लगते हैं कि आपको पता है कि आपके बेटे ने मुझे कितना तंग किया। लिंजी उसके पीछे मोबाइल पकड़ने के लिए भागता पर सुशाओ तो अपने आप को रूम में बंद करके उनसे बात करने लगते हैं और कहने लगते हैं कि आपके बेटे की वजह से मैं मिट्टी में गिरी। तो उसके डैड कहने लगते हैं कि अगर ये मेरे बेटे की वजह से ये सब कुछ हुआ है ना तो तुम्हारा जो दिल करे तुम उससे काम करवाना, ये मेरा ऑर्डर है। अब ये सारी बातें करने के बाद जब सुशाओ बाहर आती है तो लिंजी से कहती है कि तुम्हारे डैड ने कहा है कि मैं तुमसे कोई भी काम करवा सकती हूँ। लिंजी तो इस बात को नहीं मारा होता तो सुशाओ भी कहती है कि क्या तुम्हारे डैड को दोबारा से कॉल मिलवा कर कंफर्म करवा दूं। अब सुशाओ को दिल ना चाहते हुए भी उसकी बात माननी पड़ती है तो वो उसके साथ फील्ड्स में तो आ जाता है पर वहाँ पर आने के बाद वो नेचर की आवाजों को सुन रहा होता है। इतने में सभी लोग उसकी तरफ देखने लगते हैं। ये देखकर लिंजी भी हो जाता है कि ये सब लोग मेरी तरफ क्यों देख रहे हैं, पर वो जैसे पीछे की तरफ इशारा करते हैं तो लिंजी देखता है कि उसके साइड में सुशाओ खड़ी है जिसे स्पीकर पे उसकी डैड का ऑडियो लगाया हुआ था कि तुम्हारा जो दिल करे तुम इससे काम करवा सकती हो। इसी चीज का फायदा उठाकर वो उससे काम वगैरह करवाने लगती। जैसे ही लिंजी काम नहीं कर रहा होता तो वो दोबारा से उसको वही स्पीकर याद दिलवाने लगती थी कि क्या मैं ये दोबारा चलाऊं। अब लिंजी को मजबूरन काम करना पड़ रहा था। इतने टाइम बाद जब उसको रेस्ट मिलता है तो एक आदमी उसको पार्सल देने के लिए आता है कि कहाँ पर भेजना है। लिंजी को तो कुछ समझ नहीं आता तो वो भी सुशाओ के पास चला जाता। कहने लगता है कि तुमने ये पार्ट टाइमर कैसा रखा हुआ है जिसको कुछ भी समझ नहीं है। पर सुशाओ उस बात को घुमाते हुए उन्हें उनकी बेटी का पार्सल देने लगती है जो उनके लिए आया हुआ था। पर वो तो कहने लगता है कि उसको इतना खर्चा करने की क्या जरूरत थी, पर फिर भी वो पार्सल लेकर चला जाता है और अपना पार्सल देकर चला जाता है भिजवाने के लिए। अब जब वो चला जाता है तो लिंसी भी सुशाओ के पास आता और पूछने लगता है कि क्या इनके घर पर इनका बेटा नहीं है। तो सुशाओ बताते हैं कि यहाँ गाँव में काफी लोग हैं जिनके घर पर उनके बच्चे नहीं है जो उनकी चीजों को ठीक कर पाए, इसलिए मेरे अंकल जाकर इनके घरों की चीजों को ठीक कर देते हैं। यही सब सुशाओ जब बता रही होती है तो इतने में लिंसी को यूए की कॉल आती है, जिसकी कॉल देखते ही वो सुशाओ से साइड पर हो जाता है क्योंकि उसे पता था कि सुशाओ उसकी फैन है। साइड में जाकर जब यूए से बात कर रहा होता है तो वो उसे कह रहा होता है कि तुम कैसे हो, वहाँ पर ठीक हो। और ये सब हाल पूछने के बाद उसे बताता है कि युवा ने अपना एक सॉन्ग रिलीज किया, वो काफी अच्छा सॉन्ग है, उसकी काफी अच्छी रेटिंग भी जा रही है। ये बात सुनकर लिंजी कहने लगता है कि उसको मेरी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन कह देना। तो वो कहने लगता है कि क्या तुमने कंफर्म सोच लिया कि तुम क्या वापस नहीं आओगे। लिंजी इस बात पर चुप हो जाता है और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।